हमारी में क्यारेक्टर लिंडा को उसका हजबन जबर्दस्तिकर एडल विम करने के लिए मजबूर करता है इसके बाद उसकी पूरी लाइफ को वही कंट्रोल कर रहा था क्या आप इससे वह बच पाएगी या हम आज के हमारी मूवी लवलेस जो 2013 की एक हॉल्यूड ट्रू इंडरस्टी में आप काम कर रही थी उसकी मूवी बहुत ज़्यादा हीट हो चुकी थी अब भी वह बहुत ज़्यादा दुखी है अब इसके बाद यहां पर वह कैसे पहुची इसका फ्लैश बैक हमें दिखाय जाता है एक दिन लिंडा की मदर घर पर नहीं थी तो सुमिं लिंडा की मदर काम से ज़रा जल्दी घर पर आके लिंडा को इस तरीके से देख कर उसे बहुत डाटती है थोड़ी दर में लिंडा और उसकी फ्रेंड स्केटिंग करने के लिए गये हुए थे एक बैंड बहुत ही अच्छे से प्लै कर रहा था पैटसी वहां के इंप्लॉ कि अच्छी लगती है चग उनसे कहता है कि तुम दोनों प्रोफेशनली भी डांस कर सकते हो इसके बहुत ही जादा पैसे मिलते हैं लिंडा कहती कि क्या है सचफुष में पॉसीवल भी है लिंडा पुछती कि मुझे देखने के लिए कौन पैसे देगा चग कहता है कि तुम कुछ क्वेशन पुछने के बाद ही उसने लिंडा को बाहर बेजा उसकी मदर बहुत ही जादा कंसरवेटिव थी यह बाद ही एक टाइप से चक और लिंडा की एक डेटी थी मूवीज वेगरा इन सब चीजों को लेकर बात कर दिया और एक दूसरे की कंपनी उन्हें बहु बहुत ही बोरिग के तुम बहुत ही जादा इंट्रस्टिंग उप इसके बाद उसे घर चुड़ने के लिए उसने लोटिस केया था कि लिंडा बहुत ही चूप रही थी उससे पुछता है कि ऐसा क्या हुआ लिंडा ने कहा कि गलती से मैं एक साल पहले प्रेगनन्ट हो गह चक है तो लिंडा को लगता है कि उसके पैरन्स को चक पसंद नहीं आएगा चक कहता है यह फादर भी आर्मी में थे उसने कहा कि आपके पास वार की बहुत सारी स्टूरीज होंगी मेरे पास वैसा कुछ भी नहीं है वो सिर्फ उन्हें इंप्रेस करना चाहता था इसके बाद इसके बाद चक लिंडा को मुवी देखने के लिए लेकर जाने वाला था उससे अपने घर वो लेकर आता है यह दोनों इंटिमेट हो रहे थे तो लिंडा ने कहा कि मेरी बॉड़ी पर स्कार है उसे वह थोड़ा सा भी अच्छा नहीं लगता चक कहता है कि तुम जैसी हो व पार्डी में लिंडा की फ्रेंड पैट्सी भी आई हुई थी वो चक के बाद जाती है तो चक ने एडल फिम लगाई हुई थी पैट्सी बुछता है क्या तुम्हें यह सब पसंद है पैट्सी को इतना अच्छा नहीं लगता था चक पैट्सी के पास जाने लग गया और उ पैट्स हुई नहीं है मैं तुम्हें टीच कर सकता हो इन मूवीज में जो भी दिखाया जाता था यह सब करना लिंडा को अच्छा नहीं लगता था पर फिर भी चक के कहने पर उसे खुश करने के लिए कर लेती है एक दूसरे के साथ बहुत ही खुश थे तो इन्होंने शा काम के बारे में कुछ भी क्वेस्शन नहीं कर सकती लिंडा को लगता था कि चग डांस करने वाली लड़कियों को सप्लाय करता है पर अब उसे पता चला कि उनके प्रॉस्ट्यूशन में भी उसका हाथ है चग ने कहा कि उन्हें हमेशा पैसों की जरूत होती है तो मैं उन् विल्म की कास्टिंग के लिए लिंडा को ऑडिशन देनी के लिए कहता है फिल्म के डारेक्टर ने लिंडा को बाहर भेज दिया और चक से कहते हैं कि लड़की नहीं चलेगी आजकल लोगों को सब कुछ आर्टिफिशल देखने की आदत पड़ गई है लिंडा को तो हो चुकी थी यहाँ पर इनका इन्वेस्टर आया जिसका नाम था एंथोनी एंथोनी लिंडा से कहता है कि मैंने तुम्हारा काम देखा है तुम्हें एक बड़ी स्टार बनोगी मेकप करते हो लिंडा के फेस पर जरह फ्रेकल्स थे इसे छुपाने की कोशिश की जा दिया चग इस बात पर बहुत ज़्यादा गुस्साओक है कहता है लिंडा के बारे में वही चीज बहुत ज़्यादा ब्यूटिफुल है उसके फ्रेकल्स सीन के पहले लिंडा ज़रा नर्वेस थे तो मूवी का हीरो हैरी उसके पास आता है उसने कहा कि सब कुछ एक दम अच्छा होगा जब हम दोनों सीन में होंगे तो स्लोली स्लोली बाकी की सब चीज़े फेड हो जाएगी मूवी के पहले कुछ सीन शूट होता है अगली दिन लिंडा का हीरो के साथ इंटिमेट होने का सीन था इनके स्पॉंसर एंटोनिन ने कहा कि अगर लिंडा के पास चग भी होग पर फिर भी इसकी बात नहीं मानता अगली दिन शूटिंग स्टार्ट हुए और लिंडा के स्किल देखकर सब लोग हैरान हो गए थे लिंडा के सामने हिरो भी फर्स सीन में जादा परफॉंब नहीं कर पाया था यह सब सक्सेस्फूल हुआ और रात में यह सब पार्डी कर स्टार्ट हुआ वह जरा अंकमफटेबल थी तो फोटोग्राफर लेरी कहता है कि जिस तरीके से मुवी में तुमारे क्यारेक्टर की डेवलप्मेंट हुई है उसी तरीके से तुम फिल करो लिंडा का बहुत ही अच्छे से फोटो शूट हुआ और अपनी फोटो उसे होटी खुश थी मुवी अब थेडर्स में जा चुकी थी और सक्सेस उसे मिलना स्टार्ट हो गया था चक एंथनी से कहता है हमें बहुत कम पैसे मिले और आप लोग बहुत कमा ओगे एंदो नहीं बहुत स्ट्रीक था कहता है मैंने पूरी मुवी स्पांसर की थी इससे पैस प्राइवेट स्क्रिनिंग की पार्टी थी जहावर लिंडा हुव हेपनर से मिली यह प्लेबॉय मैगजीन का एडिटर था लिंडा उसे देखकर बहुत एक्साइड़ हो जाती है आज पूरा प्रिमीर एक दुसरे की साथ ही थे हुव लिंडा से कहता है कि तुम एक्च्व बोल रही है जूट इसकी टेस्ट लेने के लिए गई अब तक जो भी सिच्वेशन हमें बताई जा रही थी इसके पैरलल में एक्च्वल में लिंडा के साथ क्या हुआ था यह अब हमें पता चलेगा लिंडा के साथ चकने जब शादी की थी तो उसे हर एक चीज करने के लि लिंडा को रेडी करकर एक क्लब में लेकर गया एक डॉक्टर से बात करने लग गये थे उस डॉक्टर को लिंडा बहुत ही पसंद आई थी तो चग ने लिंडा को उसके साथ इंटिमेट होने के लिए जबरदस्ती कि वह लिंडा से प्रॉस्टियूशन करवाने लग गया अगर वो इस सब नहीं करती तो चग उसे बहुत ही जादा हर्ड कर देता इन सब से तंग होकर लिंडा एक राद अपनी मदर के पास आ गया मदर को पता चल गया कि कुछ ना कुछ तो गड़वड है वो पुछ दे कि हुआ क्या कुछ दिनों के लिए में यहाँ पर रह सकती लिंडा की मदर गयती है कि जब मैं 18 साल की थी तब ही प्रेगनट हो गई थी तुम्हारी सिस्टर को लेकर मुझे इस सोसाइटे में रहना पड़ा था और मुझे बहुत ही जादा तकलिफ हुई थी तुम्हारे फादर बाद में मिले और उस वज़े से सब कुछ ठीक हो गय अपने पदी को तुम्हें खुश रखना चाहिए वह जो भी कहता है तुम्हें करना चाहिए इस बात को लेकर उसकी मदर बहुत ही ज़्यादा स्ट्रीक थी लिंडा बहुत रोती है सिर्फ एक रात के लिए यहाँ पर रहना चाहती थी पर उसकी मदर उसे अलाउड नहीं क सकते हैं सब कुछ उसके साथ जबरदस्ति किया जा रहा था हमने प्रिवेसली देखा था कि लिंडा ने चक को एंटोनी के पास आकर बेटने के लिए मना कर दिया था उस रात चक लिंडा को बहुत मारता है एक दिन लिंडा अपने फ्रेंड पैट्सी से मिलने के लिए गई सुन रहा था तो लिंडा डरकर कहती हैं कि मैं बहुत लक्य हूँ कि चक मेरा हस्पंड ए एक दिन पार्टी में चक एंटोनी के साथ पैसों को लेकर बात कर रहा था हैं अगली मूवी में मैं उसे डबल पैसे देने वाला उह Mesi लिए ने चक को इसके बारे में बताया नहीं जबरदस्ती लिंडा की एक फेक बायोग्राफी लिखना भी हो स्टार्ट करते हैं एंथोनी चक के पास आकर उसके पैसे फिर से वापस मांगता है चक ने कहा कि थोड़े दिनों में मैं तुम्हें पैसे दे दूँगा पर एंथोनी कहता है कि लिंडा को सिर्फ और एक मूवी करने के लिए मना लो पैसों के बारे में तुम्हें वरी करने के कोई भी जरुवत नहीं पड़ेगी लिंडा की मूवी का जब प्रीमियर हुआ था तो ह्यू हैफनर भी सिर्फ उसके साथ इंटिमेट होना चाहता था इन सब बातों से बहुत जादा डिस्टब हो गई थी ए जब लिंडा से आता है अब तुम्हें और एक मूवी करनी पड़ेगी पर लिंडा इस बात को माननी रही थी उसने कहा कि चलो हमें एक और पार्टी में जाना है उसे एक होटेल रूम में गया और वहाँ पर उसका सोधा किया वहाँ बहुत सारे लोग थे लिंडा को उसने गन लगा कर धम गया सब मिलकर लिंडा को जवर्दसी करता है एक तरीके से उसे मना करने के लिए उसे सजा दे रहा था यह जब घर बोचे तो लिंडा वहाँ से भागने की कुशिश करती है पर चक ने उसे रोक लिया नीजे गेर कर वो हर्ट हो गई थी वहाँ से पुलिस क लिंडा को आटोग्राफ ले लेता है सुबा होने पर चक जब सोया हुआ था तब लिंडा वहाँ से भाग गए डारेक्ट लों एंटोनी के पास आए एंटोनी कहता है तुम्हें सिर्फ और एक मूवी करने है उसके बाद दुम इंडिबेंडन जी सकोगी लिंडा ने उसकी सारी सिचुएशन उसे समझाती है वो गयती है कि अब मैं और एक मूवी नहीं कर सकती है एंटोनी डिसाइड करता है कि उसे सपोर्ट करेगा उसने उसे रहने के लिए बहुत यच्छी से जगा दिये चग लिंडा को हर जगा ढूडने की कोशिश करता है फाइनली होटेल मे और इसके बाद 6 साल गुजर गए थे लिंडा अब एक्चुल में अपने बायोग्राफी लिख रही थे उसका हमें घर दिखाय जाता है जिसमें उसका हजबन और एक छोटा सा बेटा था उसे पब्लीशर से कॉल आया था और इसकी स्टोरी अप्रूड हो गई थे लिंडा क प्रूड के सोसाइटी में हमें बताया जाता है जैसा हमारा पतिक है वैसे हमें सब कुछ करना पड़ेगा यह इंटर्वू लिंडा की मदर सुन रही थे यह बात मदर नहीं उसे कही थी तो इस वज़े से उससे बहुत ही जादा गिल्टी में एसुस होता है लिंडा ने कहा लिंडा करिये सब बहुत रोएं फिर से एक फैमिल्यों बन चुके थे इसी एक मुमेंट पर यह मुवी एंड हो जाती है लिंडा के मुवी ने 600 मिलियन डॉलर्स गमाए थे जिसमें से उसे सिर्फ 250 मिले उसकी बुक बहुत फेमस हुई थी चक को बाद में हाट डग आकर उ परशनल ट्रांस्पॉर्मेशन के लिए देर नहीं होती है इसी के साथ आज का वीडियो हम खतम करते हैं अगर आपको एक्स्प्लेशन अचा लगा तो प्लीज से लाइक और कमेंट जरू कर दीजेगा मैं बहुत सारे मुवीज लेकर आधा रहता हूं तो प्लीज चैनल को स सब्सक्राइब कर दीजें और बेल नोटिफेशन आपकों दावने मत भूलिएगा हम फिर से मिलेंगे और एक नेमों के साथ तब तक लिए ठैंक्यू और आप अपने आपका ख्याल रखिये